प्रधान मंतरी मोदी जूट बोलते हैं, बहुत जूट बोलते हैं, लगातार जूट बोलते हैं, उनके जूट को सुनकर कभी हसी आती है, कभी गुसा आता है, कभी दुख होता है, और कभी-कभी आश्चर होता है, कि इस देश का प्रधान मंतरी बिना पलग जपकाए, इतना जूट कैसे बोल लिता है अपनी वावाही में जूट बोलना विपक्ष के खिलाव जूट बोलना मुद्दों से भटकाने के लिए जूट बोलना ये प्रधान मंतरी की आदत में शामिल है लेकिन दस महीने से जलते हुए मनीपुर पर सफेद सपाट जूट बोल देना आदत नहीं पाप है किस मुद्दों से प्रधान मंतरी कहते है कि समय रहते कारवाई हुई और मनीपुर की हालत सुधर गई किस कारवाई की बात कर रहा है कौन सी सुधरी हुई हालत की बात कर रहा है असलियत ये है कि 10 महीने से मनीपुर जल रहा है असलियत ये है कि मनीपुर के लोगों ने जिस सरकार को नकार दिया वो आज भी वहाँ पर बरकरार है असलियत ये है कि लोकतंत्र के महापर्व का मनीपुर के कुछ जनता बहिशकार कर रही है असलियत ये है कि 76 साल बाद आजादी के लोकसभा की एक सीट पर मणी पुर पर दो दिन वोट कराना पड़ रहा है असलियत ये है कि हजारों की संख्या में महिलाएं और बच्चे आज भी रिलीफ कैम्प में रहने को मजबूर है और असलियत ये है कि दूर दूर तक ना सुला ना शांती के कोई अंदेशे है अजीब सा भै आशंका और डर का महाल आज भी बना हुआ है असलियत तो ये है कि 10 महीने से मणी पुर अपने प्रधान मंतरी का इंतिजार कर रहा है लेकिन नरेंदर मोदी के पास ना तो मणी पुर जाने का वक्त है ना इरादा और असलियत में ना तो हिम्मत तो मोदी जी जूट क्यों बोलते हैं इतनी हद क्यों पार कर देते हैं हद कर दिये उन्होंने बरगलाने की हद कर दिये उन्होंने जूट बोलने की और सबसे जादा हद कर दिये जनता को मुर्ख समझने की अगर मुर्ख नहीं समझते जनता को तो मनी पुर पर इस तरह की बात नहीं कहते कि उन्होंने समय रहते कारवाई करी कौन सी कारवाई की है कभी कभी सोचती हूँ जब मोदी जी अपना अक्स आइने में देखते होंगे तो उनको दूसरी तरफ क्या नजर आता होगा एक जूटा पाखंडी आदमी और इसके बारे में वो क्या सोचते हैं